दोस्तों, रोजाना government jobs की अपडेट पाने के लिए जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन को ऑल में सेट करिए ताकि लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। इस बार की वैकेंसी जो निकल के आई है वो Rifle Factory ईशापोरे ने निकाली है। एंड इस जॉब पोस्ट के लिए अगर आप भी अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको मैं बता दूँ, यहाँ पे आपकी जो सैलरी होगी 67,000 तक की होगी। एंड यहाँ पे आपको इस Form के लिए कोई भी रुपया देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पूरे भारत के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करते हैं तो मिनिमम एज 18 वाले अप्लाई कर सकते हैं एंड मैक्सिमम एज अगर आपकी छप्पन साल के बीच में है तो आप अप्लाई कर पाएंगे। बाकी आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको यहाँ पर सारी जानकारी मिल जाएगी। लेकिन अगर आप चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा एंड लाइक जरूर कीजिएगा इस वीडियो को ताकि लेटेस्ट जॉब्स के अपडेट के लिए हमारे मोटिवेशन जारी रहेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 53 पोस्ट निकल के आ रखी है Rifle Factory ईशापोरे ने, जिसको हम लोग RFI भी बोलते हैं Short Form में। इन जॉब पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए मैं आपको बता दूं, यहाँ पे सिंपली वैकेंसीज 53 निकल के आ रखी है। एंड पोस्ट नेम की बात करें तो अप्रेंटिस के लिए जॉब पोस्ट है। एप्लीकेशन मोड की बात करें तो ऑनलाइन आवेदन करने होंगे, जिसके स्टार्टिंग डेट होगी 15 मार्च से एंड लास्ट डेट जो होगी वो 30 अप्रैल की होने वाली है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो एनी ग्रेजुएट डिग्री वाले अप्लाई कर सकते हैं। वहीं आपको मैं बता दूं, अगर आपने डिप्लोमा भी कर रखी तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं एंड ग्रेजुएट वाले भी अप्लाई कर पाएंगे। एज लिमिट की बात करें तो मैक्सिमम एज छप्पन साल की है, तो मतलब कि छप्पन साल के नीचे नीचे अगर आपकी एज है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। वहीं अगर मैं आपको बताऊँ सिलेक्शन प्रोसीजर की, तो रिटन एग्जाम या इंटरव्यू के बेसिस में आपका सिलेक्शन हो सकता है। वहीं अगर एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो यहाँ पे आपको कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस देखने को नहीं मिलेगी एंड यहाँ पे आपकी सैलरी बहुत अच्छी खासी भी देखने को मिल जाएगी। तो वहीं अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंपॉर्टेंट लिंक्स। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन का एंड यहाँ पे अप्लाई लिंक एंड यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट की भी लिंक देखने को आपको मिल जाएगी। सबसे पहले नोटिफिकेशन खोल के दिखा देता हूँ। तो ये रहा इनका नोटिफिकेशन, Rifle Factory ईशापुर देखिए यहाँ पे। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरी डिटेल नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं graduate and technician apprentice under national operating training scheme, तो NTS के द्वारा ये वैकेंसीज निकल के रखी रखी है। एंड यहाँ पे एलिजिबिलिटी कंडीशन भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी, यहाँ पे क्वालिफिकेशन देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे B E, B Tech, mechanical, electrical, instrumental and diploma अगर आपने कर रखी है तो भी आप अप्लाई कर सकेंगे। बाकी आप एक बार जरूर नोटिफिकेशन खुद से पढ़ लीजिएगा। Physical test, medical examination and rejection भी हो सकता है आप लोगों का। तो यहाँ पे आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। वहीं अगर आपकी बात करते हैं तो स्टीपेंड के लिए तो इंजीनियर के लिए देखिए नौ हज़ार रुपये पर मंथ मिलेगी। यहीं पे डिप्लोमा होल्डर के लिए आठ हज़ार रुपये, जो कि आगे बढ़ते बढ़ते बढ़ जाती है। तो वहीं अगर मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करते हैं तो यहाँ पे आपका मार्क्स ऑब्टेन जो भी होगा आपका बीटेक या बीई में, तो उसके बेसिस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। एंड यहाँ पे आपको रिक्वायरमेंट की बात करते हैं तो यहाँ पे आपकी email ID and mobile number होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए एंड रजिस्ट्रेशन डिटेल होनी चाहिए जो भी आप रजिस्टर करोगे उस टाइम पर। तो अप्लाई करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, सीधा इनकी ऑफिशियल वेबसाइट में जा सकते हैं, जिसका लिंक भी आपको मैंने यहीं पर दे रखा था। यहाँ पे आप क्लिक करके सीधा इस पेज में पहुंच जाएंगे, जहां से आप लॉगिन करके अपनी आईडी बना सकते हैं।
वहीं अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप देख देख लीजिएगा कि आपको फ़ोटो कॉपीज़ रखनी होंगी अपनी सारे डॉक्यूमेंट की एंड ये सारी चीज़ें आपके पास होनी ही चाहिए। बाकी आप नोटिफिकेशन एक बार जरूर खुद से पढ़िएगा। अगर आप लॉगिन करके अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, या फिर अगर आप न्यू यूज़र तो इनरोल करके अप्लाई कर सकते हैं। तो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ से आप अप्लाई भी कर सकेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपके पास कोई भी डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वहीं अगर आप चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा एंड बेल आइकन को ऑल में सेट कर दीजिएगा ताकि लेटेस्ट जॉब्स के अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँचती रहे। एंड आप मेरी और भी वीडियोस देख सकते हैं, उन लेटेस्ट जॉब्स के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। सो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।